Hi everyone, welcome back to my channel. So after so many days, I think लगभग चौदह पंद्रह दिन तो हो गए होंगे, उसके बाद आज काफ़ी दिनों बाद जाके मैं वीडियो पोस्ट कर रही हूँ। तो वीडियो पोस्ट करने का जो आज का जो मेरा रीज़न ये था, आप में से काफ़ी सारे लोग मुझसे पूछ भी रहे थे आप RBI Grade B form fill कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगी, मैंने मतलब वो जो आरबीआई असिस्टेंट आया है वो फॉर्म तो मैंने फॉर्म फिल किया हुआ है, बट RBI Grade B मैंने कभी भी फिल नहीं किया। तो आ, इसका नोटिफिकेशन हो गया था रिलीज़ काफ़ी दिन पहले और I think नौ जून इसकी लास्ट डेट है फॉर्म फिल करने की। तो अभी जस्ट बैठे बैठे ना मेरे को ऐसे ही माइंड में आया कि मतलब मुझे ये फॉर्म फिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आप में से काफ़ी सारे ऐसे भी होंगे जिन्होंने फॉर्म फिल किया होगा लास्ट ईयर, उसके पहले जो भी प्रीवियस ईयर था उसमें, तो थोड़ा बहुत आप लोग सिलेबस से फेमिलियर होंगे। तो अभी जस्ट मैं यूट्यूब पर यही सारी चीज़ें देख रही थी कि मतलब कौन सी पोस्ट मेरे लिए ठीक रहेगी। तो मैं मतलब मैं बस आपको बता रही हूँ, अगर मैं ये फॉर्म फिल करती हूँ तो कौन सी उससे करूँगी, तो मैं जनरल उससे करूँगी क्योंकि ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंट अबव ही है मेरा परसेंटेज। और दूसरा जब मैंने इसका देखा तो इसका फ़ेज़ वन, फ़ेज़ टू और फ़ेज़ थ्री है, है ना। फ़ेज़ थ्री में इंटरव्यू है। तो जो फ़ेज़ फर्स्ट था, अभी जैसे कि मैंने नोटिफिकेशन में और फिर बाद में मैंने एकदम फुल डिटेल जब वीडियो देखा तो उसमें बता रहे थे जो फ़ेज़ फर्स्ट आता है उसमें जनरल अवेयरनेस आता है, रीजनिंग, क्वांट और इंग्लिश। लेकिन जो होता है ये हमारे मतलब I B P S P O जैसा नहीं होता। प्री का जैसे जो आ, आ, क्या कहते हैं उससे लेवल होता है वो थोड़ा इजी होता है, but RBI Grade B का जो फर्स्ट फेज़ भी होता है ना, जो इसका फर्स्ट फेज़ यानी प्री लगा के ही चल लो, बट प्री नहीं, आ, इसका जो फर्स्ट फेज़ होता है ये इसमें बिल्कुल मेंस जैसा पूछा जाता है। मतलब अगर क्वांट भी वहाँ पे पूछी जा रही है तो वो मेंस लेवल की होगी, रीजनिंग भी मेंस लेवल का होगा, इंग्लिश भी मेंस लेवल का होगा। तो ठीक है, फर्स्ट फेज़ तो ये हो गया। सेकंड फेज़ में पूरा मतलब डिस्क्रिप्टिव डिस्क्रिप्टिव टाइप ही है सब, ऑब्जेक्टिव भी होगा क्योंकि मैंने कभी दिया नहीं। अगर मैं इसके जैसे कुछ सैम्पल पेपर्स दूँगी या फिर ट्राई करूँगी करने का तो शायद मुझे थोड़ा बहुत आइडिया हो जाए। ये एकदम मेरे लिए फेज़ टू तो मतलब एकदम नया है, बहुत ही नया। तो बस मैं ये सोच रही थी कि ये फॉर्म फिल कर देती हूँ क्योंकि अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है, तो फिर मैं ये सोच रही हूँ मिस ना करूँ, तो मैं यही सोच रही हूँ फॉर्म फिल कर देती हूँ। तो आप लोग प्लीज़ मुझे सजेस्ट करिए कि मुझे ये फॉर्म फिल करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पर्सनली मुझे ऐसा लग रहा है मुझे कर लेना चाहिए एटलीस्ट फेज़ फर्स्ट, क्योंकि काफ़ी टाइम हो गया मैंने कोई भी एग्जाम नहीं दिया। फेज़ फर्स्ट से मुझे ये लगेगा कि एटलीस्ट पता तो लगेगा जो मेरी मेंस की जो प्रिपरेशन है वो है किस लेवल की। तो अगर फेज़ फर्स्ट क्लियर हो जाता है तो फिर फेज़ टू के लिए देखेंगे कुछ ना कुछ, जब एग्ज़ाम होता है तो उससे रिलेटेड कुछ ना कुछ चीज़ें तो होंगी कहीं ना कहीं, तो मुझे पता चली जाएँगी, तो पढ़ लूँगी मैं। तो अगर आप में से किसी ने RBI Grade B का दिया है कभी भी, ठीक है, phase one phase two, then please please suggest me. और मेरे जो telegram channel है वहाँ पर आप लोग मुझे मैसेज करो, फिर पर्सनली मैं आप लोगों से मतलब डिस्कस कर लूँगी। जिसने दिया हो प्लीज़ वही मुझे बताना, क्योंकि फालतू का टाइम वेस्ट तो मतलब नहीं करना चाहिए, चाहे मेरा टाइम हो, आपका टाइम हो, दोनों के टाइम का बहुत ही वैल्यू है। बट मैं उससे हेल्प मांग रही हूँ जिसने फ़ेज़ टू भी दिया हो और फ़ेज़ वन भी दिया हो, और मतलब क्या आपकी स्ट्रैटेजी थी, कैसा था। तो जैसा कि मैं वीडियो में देख रही थी तो उसमें यही बता रहे थे टू हंड्रेड में से एटलीस्ट हंड्रेड प्लस तो मतलब हंड्रेड तक out of two hundred hundred question तो मतलब करने ही पड़ेंगे। आ, उसकी बात कर रही हूँ मैं फेज़ फ़र्स्ट की। अगर मुझे वो क्वालिफाई करना है तो क्वालिफाई ही करना है फेज़ फ़र्स्ट और जो फेज़ सेकंड होता है उसका जो स्कोर होता है वो काउंट होता है और उसके बाद जो फेज़ थर्ड है वो इंटरव्यू है। तो न्यू है मेरे लिए इस वजह से थोड़ा सा मतलब हौच पौच सा हो रहा है समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। तो आप लोग ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ and sorry for being late क्योंकि मैंने कोई भी वीडियो पोस्ट नहीं किया। और काफ़ी सारे लोग ये भी सोच रहे होंगे ये कहाँ गायब हो गई? तो गायब नहीं हुई मैं, बताऊंगी रीज़न, ठीक है? और चलो फिर बाय बाय, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।